अगर आप instagram पे रेगुलर कंटेंट डाल रहे हो, चाहे कोई रील डाल रहे हो, चाहे आई जी टी वी वीडियो या फिर पोस्ट डाल रहे हो, अगर आप अपलोड करते हो, आपने हमेशा नोटिस किया होगा कि आप जब अपलोड कर रहे हो आपकी ओरिजिनल क्वालिटी कुछ और है और अपलोड होने के बाद उसकी क्वालिटी रिड्यूस हो जाती है, ब्लरी सा हो जाता है, मतलब वो एक्चुअल क्वालिटी नहीं रहती जिसमें हम उसे अपलोड कर रहे थे, जिसमें अपलोड करना चाहते हैं। एंड इसे बहुत लोग सर्च कर रहे हैं इस चीज को, बहुत से लोगों को पता है, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा कि इससे हम कैसे निजात पा सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपसे यही डिस्कस करूंगा कि आप हाई क्वालिटी में कैसे अपलोड कर सकते हो अपने कॉन्टेंट को instagram पे। बहुत ही छोटा सा प्रोसेस है, बहुत ही सिंपल सी वीडियो होगी, वीडियो को एंड तक जरूर देखना बिना स्किप किए। करें स्टार्ट। Hello Everyone, मेरा नाम है राज, चैनल का नाम है upcoming world. अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हिट the subscribe button और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को यस लाइक जरूर कर देना। मैं आपको दोनों ही मोबाइल में दिखाऊंगा, आईफोन में भी और एंड्रॉइड में भी, आपको कैसे ओरिजिनल क्वालिटी में, हाई रेजोल्यूशन में या फिर हाई क्वालिटी में वीडियो अपलोड करनी है instagram पर। उसके लिए पहले मैं आपको आईफोन में दिखा देता हूं कि आप आईफोन पे कैसे अपलोड कर सकते हो। बट उससे पहले अगर आपने अभी तक अपनी instagram के एप्लीकेशन को अपडेट नहीं किया है तो instagram के एप्लीकेशन को अपडेट कर लो, क्योंकि अपडेट के बाद ही बहुत लोगों को ये चीजें मिल रही हैं। वैसे तो ऑप्शन बहुत टाइम पहले से था, मुझे खुद मालूम नहीं था, मुझे भी अभी कुछ टाइम पहले इसके बारे में पता चला है। मैं भी पहले ऐसी क्वालिटी में अपलोड कर देता था वीडियो एंड मैं देखता था यार ओरिजिनल क्वालिटी कुछ और है, अब कुछ और है। तो आप पहले एप्लीकेशन को अपडेट कर लो एंड उसके बाद आपको क्या करना है वो मैं ऑप्शन बता देता हूँ। उसके लिए लेके चलता हूँ आपको अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पे। तो यहाँ से चलता हूँ instagram के एप्लीकेशन पे एंड instagram के एप्लीकेशन पे हम आ जाते हैं होम पेज पे। एंड यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको अपने लेफ्ट बॉटम में जो आपकी प्रोफाइल का आइकन है उस पर टैप करना है। राइट टॉप कॉर्नर पे आपको थ्री लाइन्स दिख जाएंगी, आपको थ्री लाइन्स पे टैप करना है एंड यहाँ से आपको जाना है सेटिंग्स में, राइट। जैसे आप सेटिंग्स पे जाते हैं उसके बाद आपको जाना है अकाउंट्स पे एंड अकाउंट में यहाँ पे आपको नीचे शेयरिंग टू अदर एप्लीकेशन के नीचे एक ऑप्शन मिलेगा डेटा यूजेस का। अब डेटा यूजेस में आप जब टैप करोगे तो यहाँ पे आपको दोनों ऑप्शन दिख जाएंगे कि भाई हम ओरिजिनल क्वालिटी में अपलोड करना चाहते हैं, हाई रेजोल्यूशन में अपलोड करना चाहते हैं, जो भी। ये होता है लेस डेटा के लिए कि हमारा डेटा ज़्यादा यूज़ ना हो तो उससे हमारी वीडियोस हाई क्वालिटी में नहीं जाती थी, जो एक्चुअल उनका साइज होता था उसमें अपलोड नहीं होती थी। तो यहाँ से हमें इसे ऑन कर देना है कि भाई डेटा होने दो जितना यूज़ होता है, बस मुझे वीडियो की क्वालिटी अप टू डेट चाहिए, वीडियो की क्वालिटी वो चाहिए जो है एक्चुअल में। ओके, तो यहाँ से आप हाई रिजोल्यूशन में हाई क्वालिटी में वीडियो अपलोड कर सकते हो, बस आपको इसे टर्न ऑन करना है, राइट। और यही चीज़ मैं आपको अब एंड्रॉइड में दिखा देता हूँ, आप एंड्रॉइड में कैसे कर सकते हैं। यहाँ से हम इसे कर देते हैं बंद, एंड्रॉइड में आपको दिखा देता हूँ। तो एंड्रॉइड में आपको मैं लेके चलता हूँ अपनी instagram की एप्लीकेशन पे। तो यहाँ से हम instagram के एप्लीकेशन पे आते हैं एंड instagram के एप्लीकेशन पे आपको क्या करना है, अगेन लेफ्ट बॉटम में आपको टैप करना है अपनी प्रोफाइल पे। Then आपको जाना है थ्री डॉट्स पे जो राइट टॉप कॉर्नर पे है, थ्री डॉट्स पे आप टैप करोगे, then settings में, मतलब प्रोसेस वही है दोनों में, बट आपको डेटा यूजेस वहां पे सिंपल डेटा यूजेस नहीं लिखा एंड्रॉइड में। तो यहाँ से आपको अकाउंट पे आना है, अकाउंट के बाद आपको सेलुलर डेटा यूजेस का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सेलुलर डेटा यूज पे टैप करना है, राइट। वहां पे सिर्फ डेटा यूज है, यहाँ पे सेलुलर डेटा यूज है।
तो यहाँ पे आपको डेटा यूजेस को टर्न ऑफ रखना है। वैसे तो आप इसे टर्न ऑन करते हो तो यहाँ पे जो आपकी हाई रेजोल्यूशन वीडियोस है वो हमेशा वाईफाई पे ही अपलोड होगी। आप चाहते हो नहीं वाईफाई पे नहीं, ये सेलुलर यानी कि मेरे डेटा पे भी अपलोड हो जानी चाहिए, तो आप यहाँ पे इसे सिंपल सेलुलर प्लस वाईफाई कर दो, राइट। यहाँ पे मैंने सिर्फ वाईफाई ओनली किया हुआ था, जब भी मेरा वाईफाई कनेक्ट होगा तो मेरी हाई रेजोल्यूशन वीडियोस आएंगी। यहाँ पे अब अगर मेरा वाईफाई भी ऑन नहीं है, मेरा सिर्फ डेटा चल रहा है मोबाइल का, तो वहाँ पे भी वो हाई रेजोल्यूशन में ही अपलोड होगी। एंड ये सेटिंग्स बहुत से लोगों को नहीं पता थी, मैं तो instagram इतना यूज़ करता हूँ, मुझे भी नहीं पता थी आपसे पहले। मेरे जैसे बहुत से लोग होंगे जिन्हें ये चीज़ नहीं पता थी एंड अब पता चल गई होगी। एंड उसी के साथ साथ I hope आपको वीडियो भी पसंद आई होगी। If yes, ये वीडियो थम्स अप, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हिट the subscribe button, क्योंकि instagram से रिलेटेड कोई भी नया अपडेट, कोई भी नया फीचर आता है मैं उस पर वीडियो बना के आप लोगों को इन्फॉर्म करता हूँ। कोई भी नई और अच्छी एप्लीकेशन आती है मैं उसे रिव्यू करता हूँ। Thank you so much.